नमस्कार सभी को। JUDICIAL LAWCLASSES में आप सभी का स्वागत है। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और वीडियोज़ को शेयर जरूर कर दिया करें, जिससे क्या है और वीडियो बनाने में मुझे मोटिवेशन मिलता है। साथ ही आप मुझसे Instagram जो मेरा हैंडल है manishbansi ऑफिशियल, उस पर भी कनेक्ट हो सकते हैं और WhatsApp और Telegram से भी जुड़ सकते हैं, जिस पे मैं आपको रेगुलर जो भी, अ, लॉ क्लासेज के संदर्भ में नोट्स वगैरह रहते हैं उनको प्रोवाइड करता रहता हूं और लॉ के स्टूडेंट्स भी आपस में इंटरेक्ट होते रहते हैं। और लास्ट में आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपका म्यूजिक में इंटरेस्ट है तो मेरा एक यूट्यूब पे एक और चैनल है जिसका नाम है Chidiya Music, आप उससे भी कनेक्ट हो सकते हैं अगर आपको म्यूजिक में इंटरेस्ट है तो। ठीक है, चलिए आगे वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Good evening to all. JUDICIALLAWCLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज की हम इस वीडियो में देखेंगे अजमानतीय मामलों में जमानत लेने संबंधी उपबंध क्या हैं, और साथ ही हम भारतीय न्याय सुरक्षा संहिता जो नया कानून है जिसने Crpc को रिप्लेस किया है उसके संदर्भ में कंपैरिजन करके भी इस वीडियो में देखेंगे। इसके मेन पॉइंट्स देख लेते हैं। पहला पॉइंट है इसमें अपराधों के दो भाग। नंबर दो, अजमानतीय अपराध में जमानत संबंधी उपबंध। नंबर तीन, कब जमानत नहीं ली जा सकेगी और साथ ही इसके अपवाद। नंबर चार पे देखेंगे जमानत की शर्तें। नंबर पाँच पर अन्वेषणाधीन व्यक्ति को जमानत कब दी जा सकेगी। नंबर छः पे देखेंगे जमानत का सिद्धांत और नंबर सात पे देखेंगे जमानत में उच्च व सेशन न्यायालय की शक्तियां। ये टोटल आपके सेवन पॉइंट हैं इस क्वेश्चन में, या इसको लेक्चर कहो। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। नंबर एक, अपराधों के दो भाग, जमानती अपराध और अजमानती अपराध। तो Crpc की धारा 436 में जमानती अपराध के बारे में बताया गया है, जबकि नए कानून में यह धारा 480 है। और अजमानती अपराधों के बारे में Crpc में 437 व चार सौ उनतालीस में बताया गया है और नई विधि के अंतर्गत चार सौ बयासी व चार सौ पिचासी ये धाराएं परिवर्तित हो गई हैं। दूसरा पॉइंट है अपना जमानतीय मामलों में जमानत संबंधी उपबंध। जो सॉरी अजमानतीय जो मामले हैं उनमें जमानत संबंधी उपबंध क्या हैं, धारा चार सौ सैंतीस नई और नई विधि में यह धारा है चार सौ बयासी।
तो किसी भी इस विधि के अंतर्गत अजमानतीय मामले क्या हैं और अजमानतीय अपराध का संदेह होना, अगर किसी अधिकारी को, पुलिस अधिकारी को लगता है कि यह मामला अजमानती है तो उसका संदेह होना ही पर्याप्त है। वारंट के बिना गिरफ्तार किया जा सकता है या उसे निरुद्ध किया जा सकता है। उच्च व सेशन न्यायालय से भिन्न अन्य किसी भी न्यायालय में पेशी इसकी की जा सकेगी। न्यायालय द्वारा जमानत पर छोड़ा जा सकेगा या फिर न्यायालय के यह विवेक पर निर्भर करेगा कि जमानत देनी चाहिए या नहीं। और ये जो जमानत है अजमानतीय मामलों में, यह व्यक्ति का अधिकार हेतु क्लेम नहीं है, वह इसका क्लेम नहीं कर सकता है कि मुझे जमानत चाहिए ही चाहिए। यह न्यायालय के विवेका विवेकाधिकार पर निर्भर करता है। जो थर्ड पॉइंट है अपना, वो ये है कि कब जमानत नहीं ली जा सकेगी। चार सौ सैंतीस एक उपधारा एक में, जो नई विधि में चार सौ बयासी एक में देखा जा सकता है। तो जब व्यक्ति कब जमानत नहीं ली जा सकती, जब व्यक्ति मृत्यु, आजीवन कारावास का दोषी हो या संज्ञेय अपराध किया हो जिसमें मृत्यु, आजीवन कारावास या सात वर्ष से अधिक कारावास अवधि के लिए दोष सिद्ध पहले से ही किया गया हो। नंबर तीन, या पहले अजमानतीय या संज्ञेय अपराध में दो वर्ष से अधिक के लिए दोष सिद्ध किया गया हो, तब उस व्यक्ति को जमानत नहीं दी जा सकेगी या जमानत नहीं ली जा सकेगी। लेकिन इसकी कुछ अपवाद हैं। अपवाद का अर्थ यह है कि इन परिस्थितियों, उक्त परिस्थितियों, तीनों तीनों परिस्थितियों के बाद भी कुछ स्थितियां ऐसी हैं जिनमें जमानत दी जा सकेगी। यानी जब अभियुक्त की उम्र 16 वर्ष से कम हो, अगर कोई स्त्री हो, कोई रोगी या शिथिलांग व्यक्ति हो, जिसे हम नॉर्मली फिजिकली हैंडीकैप्ड भी बोलते हैं, और ये इन परिस्थितियों के साथ में ऐसा नहीं है कि जमानत दे दी ही जाएगी। न्यायालय का विवेक इस पर निर्भर करेगा, न्यायालय अपने स्वविवेक से देखेगा कि परिस्थितियां क्या हैं। नंबर फोर्थ पॉइंट है जमानत की शर्तें। धारा चार सौ सैंतीस उपधारा तीन में, नई विधि के अंतर्गत चार सौ बयासी है उपधारा तीन। तो शर्तें क्या रहेंगी? तो बंद पत्र शर्तें अनुसार हाजिर होना होगा। बंद पत्र की जो शर्तें उसके अनुसार उसे हाजिर होना होगा। अपराध की पुनरावृत्ति नहीं करे, इसकी उससे एक तरह से प्रॉमिस ली जाएगी। न्याय हित हेतु, न्याय हित हेतु अन्य शर्तें भी अधिरूपित की जा सकेंगी। यानी न्याय के संदर्भ में अगर न्यायालय चाहे तो अन्य परिस्थितियों के अनुकूल कोई भी शर्तें लागू कर सकते हैं, तब उसे जमानत दी जा सकेगी। ये जमानत की कुछ शर्तें हैं। फिफ्थ पॉइंट है अन्वेषणाधीन व्यक्ति को जमानत कब मिल सकेगी? अगर किसी व्यक्ति पर कोई मामला विचाराधीन है, चल रहा है या अन्वेषण के अधीन है, खोजबीन की जा रही है तथ्यों की, साक्ष्यों की, तब कब जमानत मिल सकेगी? तो धारा एक सौ सड़सठ उपधारा दो में यह बताया गया है। नई विधि की धारा एक सौ उपधारा दो में बताया गया है। यह व्यवस्था दो प्रकार की है। पहली व्यवस्था क्या है, हम पहली देख लेते हैं। जब अभियुक्त पर मृत्यु, आजीवन कारावास या 10 वर्ष से अधिक अवधि का कोई उसे अपराध किया हो या दंड मिला हो तो और साथ में ही न्यायिक अभिरक्षा में है, अगर वह न्यायिक अभिरक्षा में है और अन्वेषण पूरा नहीं हुआ है, तब उसे जमानत नब्बे नब्बे दिनों के बाद मिल पाएगी। यानी अन्वेषणाधीन व्यक्ति की अगर जमानत संबंधी कोई बात है तो अभियुक्त पर मृत्यु, आजीवन कारावास, दस वर्ष से अधिक अवधि का कोई क्राइम उसने किया है या केस मामला चल रहा है और वह न्यायिक अभिरक्षा में है और अन्वेषण पूरा नहीं हुआ है, तब उसे नब्बे दिनों बाद जमानत दी जा सकेगी। जबकि दूसरी स्थिति यह है इसमें कि अभियुक्त पर बिंदु एक जो हमने ऊपर ये चर्चा की है, इस एक से भिन्न कोई अपराध किया है उसने और वह न्यायिक अभिरक्षा में है और अन्वेषण पूरा नहीं हुआ है, तब उसे साठ दिनों बाद जमानत दी जा सकेगी न्यायालय द्वारा। नई विधि में एक नई बात ऐड की गई है, वह क्या है कि मजिस्ट्रेट के अनुसार जमानत रद्द की जा सकेगी अगर उसे प्रतीत होता है। ज़रूरी नहीं है कि इन दोनों परिस्थितियाँ इस प्रकार की परिस्थितियाँ अनुकूल हैं तो उसे जमानत दी दी, दे दी ही जाएगी। यह न्यायालय को अगर न्यायालय पर निर्भर करेगा, अगर उसे ऐसा प्रतीत होता है कि जमानत रद्द की जा सकती है, नहीं दी जा सकती, तो रद्द की जा सकेगी। और ये नब्बे दिन और साठ दिन जो बताए हैं वह गिरफ्तारी का दिन सम्मिलित नहीं है। गणना मजिस्ट्रेट के समक्ष पेशी करने से की जा सकेगी। यानी जब मजिस्ट्रेट के समक्ष वह अभियुक्त पेश होता है उस दिन से पेशी की गणना, दिनों की गणना की जाती है। अपना छठवां जो पॉइंट है इसमें वो है जमानत के सिद्धांत। तो जमानत संबंधी सिद्धांत क्या है? सर्वाधिक महत्वपूर्ण सिद्धांत है इसमें संगीन एवं गंभीर प्रकृति के मामलों में सामान्यतः जमानत नहीं दी जाती है। इसमें केस है राम गोविंद वर्सेस सुदर्शन सिंह के मामले में जमानत को स्वीकार या अस्वीकार करने हेतु कुछ बातें बताई गई थी। यानी ये जो केस था राम गोविंद वर्सेस सुदर्शन सिंह में कुछ ऐसी बातें बताई गई थी जब जमानत को स्वीकार या अस्वीकार किया जा सकता है तो वो क्या बातें हैं कि अपराध की गंभीरता को समझना चाहिए। जमानत के लिए हमें यह जानना ज़रूरी है कि अपराध की गंभीरता क्या है, दंड की मात्रा कितनी है ये भी जानना ज़रूरी है, कितनी दंड की मात्रा दी गई है। साक्षियों को तोड़ने की आशंका तो नहीं की गई किसी मामले विशेष में, या फिर प्रथम प्रथम दृष्टया मामला किस प्रकार से बनता है, यह हर न्यायालय को जमानत देते संदर्भ में देखना चाहिए इन पॉइंट्स को। लास्ट पॉइंट है अभियुक्त की स्थिति को भी ध्यान में रखते हुए जमानत स्वीकार या अस्वीकार, स्वीकार या अस्वीकार की जा सकेगी। ये कुछ बातें हैं जो इस राम गोविंद केस से निकल के आई हैं।
सेवेंथ पॉइंट है अपना, जमानत हेतु उच्च व सेशन न्यायालय की शक्तियाँ क्या हैं? धारा चार सौ उनतालीस और नई विधि में चार सौ पिचासी के अंतर्गत। नंबर एक, जमानत पर छोड़े जाने के निर्देश कब दिए जा सकते हैं? किसी अपराध का अभियोग किसी व्यक्ति पर चल रहा है और जो अभिरक्षा में है, उसे ही जमानत पर छोड़े जाने के निर्देश दिए जा सकेंगे। उच्च व सेशन न्यायालय की शक्तियों के
सेकंड पॉइंट है, जमानत शर्तें न्यायोचित हो, अन्यायोचित नहीं हो। यानी जमानत के लिए शर्तें भी न्यायोचित होना अनिवार्य है, अन्यायोचित नहीं होनी चाहिए। जैसे जमानत की राशि एक लाख कर दी गई हो या रा, राशि राष्ट्रीयकृत बैंक में फिक्स डिपॉजिट करना, राज्य के दो व्यक्तियों की प्रतिभूति पेश करना, ये कुछ ऐसी शर्तें हैं जो अन्यायोचितता को दर्शाती हैं। तीसरा पॉइंट है, शर्तें जो अधिरोपित की जा सकें। कौन कौन सी शर्तें हैं जो अधिरोपित की जा सकती हैं? तो सप्ताह में एक दिन उपस्थित होना अनिवार्य है या आदेश के बिना शहर से शहर को नहीं छोड़ छोड़ना है। तो ये कुछ ऐसी शर्तें हैं जो अधिरोपित की जा सकती हैं किसी भी अवैध जमानत के लिए। फोर्थ पॉइंट है, जमानत जमानत केवल इन आधारों पर स्वीकार्य नहीं। जमानत केवल इन आधारों पर स्वीकार नहीं की जा सकती है। वो कौन कौन से आधार हैं कि पिता की मृत्यु के बाद विचा, विचारण को देखने विचारण को देखने वाला कोई नहीं है, या विचारण लंबित होने पर लंबित होने की संभावना है, या स्वास्थ्य अनुकूल नहीं है। ये कुछ ऐसे कारण हैं जब इन आधारों पर केवल जमानत नहीं दी जा सकती या स्वीकार नहीं की जा सकती है। ठीक है, तो ये थी आज की अपनी वीडियो। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे। इस प्रकार की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करें। Thank you.